deep water कहानी एक ऑटोबायोग्राफी मैन एंड माउंटेन्स से ली गई है। यह कहानी विलियम डगलस के द्वारा लिखी गई है। इस कहानी में वह अपने पानी के डर के बारे में बताता है और कैसे उसने दृढ़ संकल्प और इच्छा शक्ति से उस पर विजय प्राप्त की, इस बारे में भी बताते हैं। जब वह बच्चे थे, जब वह तीन या चार साल के थे तो वह अपने पिता के साथ कैलिफ़ोर्निया समुद्र पर, समुद्र के तट पर जाते थे। वहाँ बड़ी बड़ी लहरें आती थी और एक दिन उन्हीं लहरों के बीच में ये फंस गए। वह उस टाइम अपने पिता के साथ में थे और जब वह वहाँ पे डूबे तो उनके दिल में एक डर बैठ गया। कुछ साल बाद उन्होंने इस डर से बाहर निकलने के लिए तैराकी सीखने का निश्चय किया। वह बहुत उत्सुक थे और वो एक स्विमिंग पूल वाई में जाकर शामिल हो गए। यह एक क्लब था और वहाँ पर वह सीखना चाहते थे, लेकिन वहाँ पर एक घटना हुई जिसने उनकी आतंक को और बढ़ा दिया। वहाँ एक बड़ा सा लड़का आता है जो कि अपनी कद काठी में बहुत स्ट्रांग था। उसने डगलस को उठाकर पानी में फेंक दिया, जहाँ पर कि नौ फीट की गहराई थी। तो यहाँ पर भी वो अपनी मृत्यु को बारीक से अनुभव करते हैं। लड़के ने विलियम को उठाया और उसे स्विमिंग पूल के गहरे छोर में फेंक दिया। विलियम पूल की सतह पर उसी तरह उससे उतरा जैसे कि वह बाहर बैठा हुआ था। कहने का मतलब यह है कि वो निचली सतह पर जाकर टकराया। उसका मुंह खुला हुआ था। जब वह तैरना नहीं जानता था, उसने पूल में डूबते ही पानी निगल लिया था। उस टाइम वह तैरना नहीं सीख पाया था और जैसे ही वो अंदर जाता है तो उसने बहुत सारा पानी अपने अंदर ले लिया। वह बहुत डरा हुआ था, लेकिन फिर भी उसने थोड़ा सा दिमाग लगाने की कोशिश की और उसने एक प्लान बनाई, एक योजना बनाई। उसने सोचा कि जब मैं नीचे जाऊंगा तो अपने पैरों से ऊपर की तरफ धक्का दूंगा और बाहर निकल जाऊंगा। जब वह बाहर निकलेगा तो सांस लेगा और फिर किनारे की तरफ बढ़ जाएगा। लेकिन वह इस प्लान को एग्जीक्यूट नहीं कर पाया। वह तीन बार पानी में नीचे जाता है और ऊपर आता है। जब वह बिल्कुल अपने हाथ पैर छोड़ देता है, सांस लेना मुश्किल हो जाता है, तब उसे कोई बाहर निकाल लेता है। विलियम ने डर को दूर करने की फिर से बहुत कोशिश की, लेकिन वह इससे छुटकारा नहीं पा छुटकारा प्राप्त नहीं कर पाया। वह इसे ओवरकम नहीं कर पा रहा था। लास्ट में अक्टूबर माह में उसने तैराकी सीखने के लिए अपने लिए एक ट्रेनर नियुक्त कर लिया। वह हर दिन एक घंटे सप्ताह में पाँच दिन अभ्यास करेंगे और यह उनका डिसीजन था। विलियम सीखने जो सीखने की प्रक्रिया है अब उसकी बात करता है।
जो ट्रेनर है, उसने विलियम की कमर के चारों ओर एक बेल्ट लगाई। बेल्ट एक मोटी रस्सी से जुड़ी हुई थी। रस्सी ओवरहेड चरखी के माध्यम से जुड़ी हुई थी और प्रशिक्षक द्वारा उसे पकड़ा गया था। वह यह सुन, उसने यह सुनिश्चित किया ट्रेनर ने कि विलियम के डूबने की स्थिति में प्रशिक्षक उसे बाहर निकाल देगा। विलियम कई हफ्तों तक पूल की लंबाई में तैरता रहा। जब जब भी प्रशिक्षक ने रस्सी को ढीला किया, वह पानी में चला जाता और उसका डर फिर से वापस आ जाता। दो, जो दो बार वो डूब गया था, एक कैलिफोर्निया में और एक वाईएमसीए पूल में। यह उसके पैरों को बेजान कर देता था। जैसे ही उसके शरीर में डर आता था तो उसके पैर बेजान महसूस होते थे। यह तीन महीने के अभ्यास अभ्यास के बाद था कि विलियम थोड़ा सा कंफर्टेबल हो पाया। तब प्रशिक्षक ने उसे पानी में सांस लेना सिखाया। उन्होंने उसे अपना चेहरा पानी के नीचे रखना और अपनी सांस बाहर निकालना भी सिखाया। उसे पानी से बाहर निकालने और सांस लेने के लिए अभ्यास कराया गया। विलियम ने कई बार अभ्यास किया। धीरे धीरे वह घबराहट से छुटकारा पा गया, जो उसे पानी के नीचे अपना सिर डालते ही पकड़ लेता था। सीखने की प्रक्रिया के तीसरे चरण में प्रशिक्षक ने विलियम को अपने पैरों से पानी की सतह को किक करना सिखाया। उन्होंने कई हफ्तों तक ऐसा किया। शुरू में उनके पैर नहीं चले, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने आराम से इसे प्रैक्टिस किया और आखिरकार विलियम ने इसे जिस तरीके से किया जाना चाहिए था उसी टाइप से उन्होंने किक करना शुरू कर दिया। अंत में प्रशिक्षक ने आ, इस अंत के चरणों में विलियम के बाहर एक तैराक बनाया। मीन्स अब जो विलियम है वो एक तरह से स्विमर बन चुका था। जब विलियम ने प्रत्येक चरण को पूरा किया तो उन्होंने उसे अब एक तरह से जोड़ दिया, जैसे कि पानी के अंदर हेड डालना, हाथों से स्ट्रोक करना, पैरों से स्ट्रोक करना और फिर तैरना वो सीख गया। उन्होंने इसे पूल में गोता लगाने, डाइव मारने और क्रॉल स्ट्रोक नामक एक विशेष शैली में पूल की लंबाई को तैरने के लिए कहा। उन्होंने कहा कि इसे अब आप आर पार तैर के दिखाइए। विलियम ने तैरना शुरू किया और जब वह पार हो गए तो यहीं पर उनकी क्लासेस ख़त्म हो गई। विलियम ने अभी तक अपने डर को दूर नहीं किया था। वह सोच रहा था कि अगर वह पानी में अकेला होगा तो आतंक उसे पकड़ लेगा, मीन्स वह फिर से डरेगा। वह यह सोच रहा था क्योंकि अभी तक वह प्रशिक्षक के साथ था और अब उसे अकेला जाना था। उसने पूल में अकेले तैरने की कोशिश की, लेकिन भय और उसका डर फिर से लौट आया, जैसा कि वह तैरना नहीं जानता हो। लेकिन फिर भी उसने अपने कॉन्फिडेंस के साथ में फिर से इस डर का सामना किया और एक बार फिर से उसने पूरे पूल को तैर लिया। जुलाई के महीने में वह पूरा तैरता रहा, लेकिन वह फिर भी संतुष्ट नहीं था। वह सुनिश्चित होना चाहता था कि सभी तरह के डर उससे बाहर निकल गए हैं, इसलिए वह न्यू हैम्पशायर के लेक वेंटवर्थ में गए। उन्होंने ट्रिक्स द्वीप में सबसे पहले डुबकी लगाई, दो मील तक स्टैम्प एक्ट द्वीप तक गए।
वह विभिन्न शैलियों में तैरता रहा, crawl, breast stroke, side stroke और बैक स्ट्रोक। जब वह झील के बीच में था तभी उसका जो डर है वो वापस आ गया। जब उसने पानी के नीचे अपना सिर डाला तो चारों तरफ पानी ही पानी था। वह लौट गया, उसका डर लौट गया। इस बार विलियम ने आतंक पर हंसा और कहा कि यह उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता क्योंकि अब वो प्रैक्टिस कर चुका था। उसने देखा कि अब आतंक जा चुका है, उसने फिर से तैरना शुरू किया। विलियम को अभी भी डर के बारे में कुछ संदेह था, मीन्स उसे लगता है कि थोड़ा सा डर अभी भी अंदर है, इसलिए उन्होंने पश्चिमी दिशा की ओर जल्दी से तैरना शुरू किया। वह टिएटन के ऊपर गया, कॉनराड घास के मैदान में पहुंचा, मीडे ग्लेशियर के लिए कॉनराड क्रिक ट्रेल तक गया। उन्होंने वॉर्म झील के किनारे घास के मैदान में डेरा डाला, वहां पर उन्होंने अपना कैंप लगाया। अगली सुबह उन्होंने तैराकी की पोशाक पहनी और झील में डुबकी लगाई। वह इसके दूसरे छोर पर तैरकर गया, ठीक वैसे ही लौटा जैसे मशहूर अमेरिकी डक कॉर्पोरन करते थे। विलियम खुशी से चिल्लाया क्योंकि उन्होंने अपना जो डर था उसे दूर कर लिया था। उसने डर पर काबू पा लिया। विलियम के जीवन में अनुभव का बहुत महत्व था। उन्होंने महसूस किया कि मृत्यु शांतिपूर्ण थी, केवल मृत्यु का भय था जो उसे भयभीत करता था। वह अमेरिका के राष्ट्रपतियों में एक रूजवेल्ट के शब्दों को याद करता है। रूजवेल्ट ने कहा था कि वह सभी को केवल आ, सभी को केवल डर से डर लगता है। जैसा कि विलियम ने मृत्यु और मृत्यु के भय का अनुभव किया था, जीने की उनकी इच्छा और बढ़ गई थी। वह डर से मुक्त हो गए थे और ट्रेल्स से चलने और पहाड़ों पर निडर होकर चढ़ने के लिए स्वतंत्र था। तो ये बहुत ही अच्छा लेसन है आपकी बुक में, जिसमें कि आप, जिससे आप सीख सकते हैं कि किस तरह से अपने डर पर विजय प्राप्त की जा सकती है ट्रेनिंग के द्वारा। तो मिलते हैं अगले लेसन में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।